धार्मिक मानिताओं के अनुसार भगवन स्रीक्रेश्न स्वयम बास्तु का ज्यान रखते थे। योदिश्टेर के राज अविशेक के समय स्रीक्रेश्न ने उन्हें राज्य और घर की सुप्समरद्दी के लिए बास्तु के उपाय बताए थे। बास्तु सास्त्र में घर में रखी सभी चीजों के सुप अशुफल बताए गए हैं क्योंकि इनका सीधा अशर हमारे जीवन पर पड़ता है। बास्तु के अनुसार किये गए कार्य सुप और मंगलमई परिनाम देते हैं। धार में एक माननेताओं के अनुसार भगवान स्रीक्रेष्ण स्वयम बास्तु का ग्यान रखने वाले थे। योधिश्टेर के राज अभिशेक के समय स्रीक्रेष्ण ने उन्हें घर राज और सभी जगे सुप सम्रद्दी के लिए बास्तु के उपाय बताये थे। आए जानते हैं भगवान स्रीक्रेष्ण की बताई हुई कौनसी वह बातें या चीज जने अपना कर हम सुख सम्रद्दी ला सकते हैं। ऐसे ही हम भूमी पर आप और में अभी बैठे हैं मालिलिता आस्रम में। इस आस्रम का अपना एक बास्तु है। तो जहां भूमी है वहां साक्षाद बास्तु देरता विद्धिमान है। शुक्लेजर बेद में बास्तु की महिमा भी गाई है। बास्तोस्पते प्रदिजान यस्त्वान स्वावेशो अनमीवो भवानहा यत्वे महे प्रतितन्यो जुकस्वसन्यो भबद्धिपदे संचतक्पदे अनेक अनेक पुराणों में बास्तु की महिमा गाई है कि और ये बिलकुल निश्यत सत्य है कि जहां बास्तु की करपा हो जाती है वहां ग्रह भी अपने आपनकूल हो जाते हैं बास्तु पर चिंतन किया जाए बिलकुल सह सरल सरल सा चिंतन तो हमको शदईव अपने ग्रह में पूर्बोर उत्तर दिसा को थोड़ा खाली और स्वक्ष साप रखना चाहिए अगने कोण में हमारा रशोई घर होना चाहिए जहां पर प्रशादी निर्मित हो भगवान को भोग लगे ग्रहस तो सेपाएं नेरित्य दिसा में घर के जो मुखिया है उसका सैनकक्ष होना चाहिए बायब्य दिसा में सोचाले आदी का निर्मान होना चाहिए बायब्य का एक भाग छोड़ करके जब हम बास्तु पर चिंता करते हैं तो बास्तु के नो भाग होते हैं उत्तर वायव्य और वायव्य पस्चिम में एक भाग छोड़कर के फिर सुचाले आधी का निर्माल करें उत्तर में देखिए भगवति मालक्षमी के जो सचेवें कुवेर हैं उनका इस्थान है उनका इस्थान है उत्तर दिसा हमारी सुचिता पूर्ण रहनी चाहिए स्वक्ष रहनी चाहिए और खुली-खुली होनी चाहिए अप्ट्यदेख हमारे धरवाजे खड़िकियां जो है वो उत्तर दिसा में होनी चाहिए उत्तर से हम चलते हैं इसान में तो इसान तो बास्तो देवता का मुख है तो महारा इसान दिसा में सदैवर भगवान का अर्चन हो पूजन हो वह दिसा सबसे जादे साप रहे और मैं तो ये भी कहूँगा दर्शकों से कि सबसे पहले प्रात्यकाल अगर आप जाड़ू भी लगाते हैं घर में तो सबसे पहले इसान दिसा को सख्ष करना चाहिए इसान दिसा में जाड़ू लगाना चाहिए इसान दिसा में कभी भी किनी भी परिस्थतियों में जीने का निर्माण नहीं करना चाहिए इसान दिसा में कभी भी भी भारी बस्तू नहीं रखना चाहिए इसांदिसा सदेव हल्की रहे वहाँ देव पूजन पद्धती हो विद्यारती सेन कर सकते हैं मात्र विद्यारती सेन करें वहाँ पर अध्यन करें और भगवान का अर्चन पूजन भजन हो जलका इस्थान है वह रहे पर वे भी कुछ भाग छोड़ करके इस प्रकार से बास्तु का हमें शदय शम्मान करना चाहिए और बास्तु देवता से प्रार्थना भी करनी चाहिए कि वो हमारे जीवन में कल्यान करें मंगल करें और जिस जातक के जीवन में बास्तु की कृपा हो जाती है पाराज महां तो सारे देविता प्रशन नो जाए